हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Regestrone टेबलेट ख़त्म होने के कितने दिन बाद आपके periods आते हैं, क्योंकि इस चीज़ को लेकर के आए दिन सवाल आते हैं और हर एक कमेंट्स को हम डिटेल में नहीं समझा पाते हैं। तो ये वीडियो उन्हीं लोगों के लिए है जिन्होंने Regestrone टेबलेट खाई है, Gynaset, Primolut N, Regestrone ten M G, Regestrone five M G, Ovral G, Ovral L. अगर डॉक्टर ने आपको इनमें से कोई भी मेडिसिन से periods लाने के लिए दी है, क्योंकि बहुत सारी महिलाओं के हार्मोन इम्बैलेंस के कारण पीरियड नहीं आ पाते, तो ऐसी कंडीशन में हम लोग उनको हार्मोनल पिल्स देते हैं, टैबलेट्स देते हैं। हार्मोनल पिल्स में क्या-क्या आती है, जैसे कि आपका सबसे पहले Regestrone five M G, ten M G and पंद्रह एम जी और बीस एम जी तक भी Regestrone अवेलेबल रहती है। वो कंडीशन देख करके पेशेंट को देते हैं। इसके बाद में Gynaset फाइव एम जी हो गई, प्राइमाल्यूटेन, नॉर्थिस्टेरोन, Meprate टेबलेट, हाँ, इसके साथ ही ओवरोल एल, ओवरोल जी, ड्रोनिस थर्टी, ऐसे बहुत सारे नामों से मेडिसिन्स आती है, जिनमें अक्सर ट्वेंटी वन टैबलेट्स हुआ करती है, किसी में ट्वेंटी भी आती है। और Meprate, Regestrone, ये सारी टेन टेन टैबलेट्स की स्ट्रिप में अवेलेबल होती है। तो डॉक्टर इनको क्यों देते हैं कि अगर कि कोई भी महिला की कंप्लेंट ये रहती है कि मेरे काफ़ी दिनों से पीरियड नहीं आ रहे हैं, प्रेगनेंसी टेस्ट करने पे नेगेटिव आ रहा है और अल्ट्रासाउंड भी नॉर्मल आ रहा है, उसमें भी कोई ख़राबी नहीं आ रही, तो फिर ऐसी कंडीशन में पेशेंट को हार्मोनल टैबलेट्स दे करके पीरियड को लाया जा सकता है। तो आए दिन यही सवाल आता है कि मैडम मेरी टेबलेट ख़त्म हो गई, दो दिन हो गए मेरे पीरियड नहीं आए, मुझे टेबलेट ख़त्म हुए चार दिन हो गए मेरे पीरियड नहीं आए। तो जब भी एक रूल्स होता है कि Regestrone टेबलेट ख़त्म होने के कितने दिन बाद या कितने दिन के अंदर आपके periods आ जाते हैं, तो टेबलेट ख़त्म होने के बाद पाँचवें छठे दिन पे भी पीरियड आ जाते हैं और बहुत सारे पेशेंट को सात आठ दिन या इवन दस दिन भी लग सकते हैं पीरियड आने में। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पे समझाती हूँ कि डॉक्टर ने आपको पाँच दिन की दवाई दी है, जैसे कि आपने एक जनवरी से चालू की है तो पाँच जनवरी को आपकी मेडिसिन ख़त्म हो गई, यानी कि Regestrone, साइक्लोरेक, प्राइमाल्यूटेन जो भी दी है आपको, any one X Y Z कोई भी नाम की दवाई दी है पीरियड लाने के लिए। अब पाँच तारीख को आपकी दवाई ख़त्म हो गई, तो आपके जो periods रहेंगे वो सात तारीख को भी आ सकते हैं, नौ को, दस को, ग्यारह को, बारह को, यानी कि पंद्रह जनवरी से पहले पहले यानी कंडीशन में आपके periods आ जाएंगे। पर अगर पंद्रह जनवरी तक आपके periods नहीं आते हैं तो ऐसी कंडीशन में आपको फिर से अपना एक प्रेगनेंसी टेस्ट करके देख लेना चाहिए। ये उन लोगों के लिए है जो सेक्सुअली एक्टिव थे, पर जो सेक्सुअली एक्टिव नहीं है उनके लिए प्रेगनेंसी टेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत सी बार ऐसा रहता है कि अर्ली प्रेगनेंसी जो रहती है बहुत सारे केसेस में डिले कंसेप्शन होता है। अब डिले कंसेप्शन में क्या होता है कि पीरियड मिस हुए दस दिन हो गए, बारह दिन हो गए, पंद्रह दिन हो गए, तब तक भी प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव नहीं आता है। तो ऐसे में अगर आप डॉक्टर के पास में जाते हैं और डॉक्टर आपको बोलते हैं कि प्रेगनेंसी टेस्ट करवा के लाओ या करके देखो, तो वो नेगेटिव आता है। अब डॉक्टर ने आपको पाँच दिन की Regestrone दे भी दी, Regestrone ख़त्म हुए सात आठ दिन दस दिन हो गए, पर पीरियड नहीं आया, तो फिर आप डॉक्टर के पास में जाओगे, तब डॉक्टर आपको बोलेगा कि आप रिपीट यूपीटी करो, यानी कि प्रेगनेंसी टेस्ट फिर से करो। अगर आप दोबारा से प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं और वो टेस्ट आपका पॉजिटिव आ जाता है, उसमें दोनों लाइन क्लियर आती है, डार्क आती है पूरी, तो फिर पेशेंट सोचता है कि मेरा अभी कुछ दिनों पहले तक तो नेगेटिव था पर अब पॉजिटिव कैसे हो गया। तो उस केस में डिले कंसेप्शन होता है, जिसके कारण प्रेगनेंसी टेस्ट बहुत दिनों के बाद में पॉजिटिव आता है। तो आपको Regestrone टेबलेट ख़त्म होने के बाद में दस दिन तक इंतज़ार करना चाहिए। अगर दस दिन में आपके periods नहीं आ रहे तो फिर उस टेबलेट से आएंगे भी नहीं। आपको ग्यारहवें या बारहवें दिन पे अपना एक प्रेगनेंसी टेस्ट करना चाहिए और वो मॉर्निंग का करना चाहिए, क्योंकि जब पहले नेगेटिव आ रहा था इतने दिनों तक तो मे भी कि डिले कंसेप्शन के कारण आपको जब अगर आप दिन में डे फोर में करते हैं तो फ्लेंट लाइन दिखे, तो अगर आपको फ्लेंट लाइन दिखती है तो नेक्स्ट डे अगेन मॉर्निंग का यूरिन सैंपल लेना है और फिर टेस्ट लगाना है, तो उसमें क्लियर हो पाएगा कि आपका टेस्ट पॉजिटिव आ रहा है कि फिर भी फ्लेंट लाइन आ रही। अगर फ्लेंट लाइन आती है तो इसमें खतरे की बात रहती है, मीन्स सभी केसेस में नहीं रहती है, कुछ केसेस में सतर्क रहने की ज़रूरत रहती है, क्योंकि बहुत सी बार एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो जाती है जिसमें फ्लेंट लाइन ही शो होती है, डार्क नहीं होती, और बहुत सारे केसेस में डार्क लाइन शो भी हो जाती है, पर वो सभी पेशेंट की कंडीशन सिचुएशन सारी अलग रहती है, तो उन कंडीशंस को देख के हमें डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है कि किस केस में क्या है, हर एक केस एक जैसा नहीं हो सकता है। तो इस वीडियो के माध्यम से हमने जाना है कि कोई भी periods लाने वाली दवाई ख़त्म होने के कितने दिन बाद, तो मिनिमम टेन डेज़ में आपके periods आ जाते हैं। अगर दस दिनों में periods नहीं आ रहे तो ग्यारहवें बारहवें दिन पे अगेन प्रेगनेंसी टेस्ट करके देखना है और उसका जो भी रिजल्ट रहेगा उसके हिसाब से डॉक्टर आगे बढ़ सकता है। धन्यवाद।